<clears throat> चलिए देखते हैं, हमारे पास एक क्वेश्चन है, इसमें दिया गया है कि a metallic oxide contain 60% of the metal, the equivalent weight of metal is. ठीक है, तो देखिए ऐसे क्वेश्चंस को बनाने के लिए क्या करना है, सबसे पहले आप ऐसा सोचिए कि आपके पास एक मेटल है और ये मेटल क्या कर रहा है, कंबाइन कर रहा है O2 के साथ, और ये कंबाइन करके आपको बना रहा है metal ऑक्साइड। ठीक है, ये आपको क्या दिया, metal ऑक्साइड। अब देखिए metal ऑक्साइड आपको मिल गया यहाँ पे। तो देखिए 60% यहाँ पे आपको बोला जा रहा है कि इसमें metal है। इसका मतलब कि अगर आप metal ऑक्साइड का मास कितना ले लीजिए, 100 ग्राम अगर ले लीजिए, तो metal का जो मास है वो कितना है, 60 ग्राम है। यही मतलब हुआ, 60% का यही मतलब हुआ कि अगर आपका metal ऑक्साइड कितना है, metal ऑक्साइड का वैल्यू अगर उसका मास कितना है 100 ग्राम अगर आपका दिया हुआ है, तो इसमें हमारा जो metal है वो कितना है। तो देखिए ऑक्साइड मेथड से हम लोग जानते हैं कि कैसे आप किसी भी metal का oxidation sorry equivalent weight calculate करते हैं। तो इसके लिए करते क्या है, वेट ऑफ metal लेते हैं, वेट ऑफ metal लेते हैं और डिवाइडेड बाय यहाँ पे हम लोग लेते हैं weight of oxygen, weight of oxygen और मल्टीप्लाई करते हैं हम लोग 8 से। तो देखिए यहाँ पे आपको metal का मास मालूम है, metal ऑक्साइड का मास मालूम है, तो वेट ऑफ ऑक्सीजन आप निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं, तो 100 माइनस सिक्सटी इक्वल्स टू आप लिख सकते हैं 40। तो अब आप यहाँ पे क्या कर दीजिए, अब इस वैल्यू में आप क्या करिए, 60 रखिए, डिवाइडेड बाई 40 रखिए और इंटू क्या करिए, 8 रखिए। ठीक है, इसको इसको अगर आप कैंसिल करते हैं तो ये 5 से कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, और इसको और इसको कैंसिल करते हैं तो ये 12 से कैंसिल हो जाएगा, यानी इक्विवेलेंट वेट ऑफ metal यहाँ पे कितना आ गया, तो इक्विवेलेंट वेट ऑफ metal आपका आ गया 12। तो जो भी ऑप्शन में 12 रहेगा वो आपका आंसर हो जाएगा।